दोस्तों YouTube चैनल को मोनिटाइज करते समय अगर Step 2 में इरर आ गया है और आप हो चुके हैं परसान बहुत सारे AdSense एकाउंट बना रहे हैं अलग लग Gmail से AdSense एकाउंट बना रहे हैं लेकिन प्रॉलम सॉल्व नहीं हो रही है तो ये वीडियो बहुत ही ध्यांज देखे दरसल दोस्तों आज हम एक चैनल की प्रॉलम सॉल्व करकर आपको लाइव दिखाएंगे और Step 2 इनका कम्प्लिट करकर दिखाएंगे क्योंक दोस्तों बहुत सारे लोग हमसे अपने चैनल की प्रॉलम सॉल्व करवाते हैं क्योंकि मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूं कि अगर आपके यूटूब चैनल पर Step 2 में इरर आ गया है चाहे आपके गूगल एक्सेंस में आइडेंटी वरिफिकसन फिल्ड होगा आपका पील लेटर नहीं आ रहा है आपके बैंक एकाउंट में कोई दिक्कत है इवेश टेक्स फॉर्म को लेकर कोई प्रॉलम है तो आप कहीं और मज़ जाईए टैकनो गुरुदेव को इंस्टाग्राम पर फालो किजिए वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में और चैनल के अबाउट में इंस्टाग्राम का मैंने लिंक मेंसन कर रहा है वहां से क्लिक करके अगर आप हमें फालो करते हैं और साथ ही में दोस्तों हमेशा वीडियो कॉल करकर ही अपनी चैनल का जीमेल और पासवर्ट दीजिए क्योंकि दोस्तों बहुत सा लोग फेक एकाउन बना कर आपके साथ जो है धोखा धड़ी कर रहा है आपकी चैनल को हैक कर सकते हैं तो टैकनो गुर्देव को वीडियो कॉल कीजिए और चैनल का जीमेल के साथ कैसे लिंक करेंगे वो सारी चीजिए मैं आपको इस वीडियो में करकर दिखाने जारू दोस्तों मैं देव साहनी स्वागत करता हूं सभी का टैकनो गुर्देव यूटूब चैनल पर पहली बार चैनल पर आया है तो सबस्क्राइब कर लेजिगा क्योंकि आपकी य चैनल के साथ लिंक कीजिए सही से डिटेल्स फिल कीजिए वरना दोस्तों आप परिसान हो जाएंगे और कई बार आपका इस्टेप टूम जो फिक्स इन एड्सेंस और चेंज एसोसियेशन का आप्सन रता है वो ब्लॉक हो जाता है थार्टी टू डेच के लिए तो ऐसे मे आपकी प्रॉब्लम और ज़्यादा बड़ी हो जाएगी दोस्तों अगर आपसे प्रॉब्लम सॉल नहीं हो रही तो हमें इस्टाग्राम पर कॉंटेक्ट कीजिए या हमारे वर्टसप नंबर पर भी आप मैसेज कर सकते हैं दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं एक चैनल के साथ लिंक है तो यहां पर एक Google AdSense एकाउंट हमारे सामने ओपेन हो रहा है और इस Google AdSense एकाउंट को इन्होंने कर दिया है क्लोज दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि Google AdSense एकाउंट क्लोज कर देते हैं उससे कोई प्रॉलम नहीं आती है प्रॉलम तब आती है ज उसमें हम उसको सही से जल्दी कैसे फिक्स करकर उसको दें ताकि वो भी अपनी चैनल को मोईडाज करके आर्टिंग कर सकें दोस्तों हमने यहां पर देखा कि Google AdSense एकाउंट क्लोज है तो मतलब कि आधा काम हमारा पहले ही हो चुका है बस हमको करना क्या दोस्तों Change Association के उप पर क्लिक करते नहीं, verify its you का इस तरीके का मेसेज आएगा, next पर क्लिक कर देंगे और two step verification code को हम अपने phone पर कर देंगे click दोस्तों code को क्लिक करने के बाद step two का option आजाएगा और यहां पर select button पर क्लिक करेंगे, तीन option मिलेगा, no I don't have a negation account को हम select करकर continue कूपर क्लिक करेंगे लिकिन दोस्तों मैं हमेशा recommend और safety के purpose जो है एक नए Gmail को बनाता हूँ और उससे Google AdSense account लिंक करता हूँ, तो कैसे करना है, use another account को पर हम click कर देंगे और यहां पर create account को पर click करकर for my personal use को हम select कर लेंगे, दोस्तों यहां पर अपने जो भी name से Google AdSense account चाहिए उसका name और last name डालकर next पर click करेंगे, उसके बाद दोस्तों basic information में month, day, year और gender select करकर next पर click करेंगे, उसके बाद दोस्तों यहां पर use your existing email, हम इसको get a Gmail address in street पर click करकर, यहां पर दोस्तों हम create your own Gmail address को select करेंगे, और यहां पर अपना जो भी AdSense के लिए Gmail account बन रहा है, उसका user name यहां पर हम बना उसके बाद दोस्तों यहां पर हम password डालेंगे दोनों box में और यहां पर next पर click कर देंगे, उसके बाद दोस्तों add recovery email, आप यहां पर डाल सकते हैं कोई दूसरा email, recover करेंगे और हम इसको skip करेंगे, बाद में डाल देंगे उसको और यहां पर next पर हम click कर देंगे, next पर click करने क के बाद दोस्तों privacy and terms आएगा I agree बटन पर क्लिक कर देंगे उसके बाद दोस्तों let's get you started आप देख सकते हैं आपके चैनल का जो URL वो चेक कर लेंगे जिस भी country से हम इसको create कर रहे है Google Adsense को ठीक है तो हम यहाँ पर इंडिया को select कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे I have read and accept the agreement setup account के बटन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों इतना करने के बाद अब आपके सामने बहुत ही important page आयागा customer information यहाँ पर बहुत सारी लोग मिश्टेक करते हैं और इसी की वज़े से step to mirror आता है दोस्ते हैं आप सारी चीजों को आपको सही सही clear feel करना है जैसे कि सबसे पहला है account type द चीजने स्लेट कर सकते हैं लेकिन पर इंडिविज्ट कीजिएगा और यहाँ पर जो नेम है वह आ जाएगा आटोमेटिक आप यहाँ पर अपने नेम को सही कर सकते हैं एड्रेस फिल करकर आपको समीट पर क्लिक करना है दोस्तों समीट करने एक बाद हमारे सामने गूगल नीट से टू वैरिफाई और फोन नमबर यहाँ पर आपको एक मुवाइल नमबर डालना है और टेक्स मेसेज को स्लेट करकर सेंट पर क्लिक कर देना तो चलिए हम यहाँ पर अपना मुवाइल नमबर डाल देते हैं उसक इंगो का वो कोड डाल कर यहाँ पर समीट कर देना है उसके बाद दोस्तों वी आर रिविंग और इन्फॉर्मेशन जो हमने गूगल एडसेंस में इन्फॉर्मेशन डाली है वो हमारा रिवीव के लिए चला जाएगा और गूगल एडसेंस एकाउंट जो है रिवीव में चला जाएगा और हमको वेट करना है दोस्तों वन वीक के लिए वन वीक का कम सकम इसमें समय लगता है एक सेटर सब्ता में यह डन हो जाता है उससे पहले अगर यह डन होता है तो मैं आपको यहाँ पर चेक करकर दिखा दूँगा तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपनी चैनल की श्रेप टुलिए प्र्लम सॉल्व कर सकते हैं और मैं आपको बताता दोस्तों कि जैसे मैं इनकी प्रॉलम सॉल्व कर रहा था वैसे ही मैं सबकी प्रॉलम सॉल्व करता हूँ अब आप सौछ रहेंगे कि यह मुझसे और कीनल के बाउट में मिल जाएगा मुहां से क पर जब तक मैं ना दिखूँ अपने चैनल का Gmail और Password किसी को देने की जरूरत नहीं है मैंने अपना WhatsApp नमबर भी चैनल पर मेंसंग कर रहा है आप मुझे WhatsApp पर भी अपनी प्रॉलम सेर कर सकते हैं मेरा WhatsApp नमबर आपको इस्क्रीन पर दिख रहा होगा तो मेरे दोस्तों कि इस वीडियो से आपकी help हो जाएगी और नहीं होती है तो मैं तो बैठा ही हूँ यूटूब पर आप मुझे contact जरूर केजिगा वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों सेर कर दिजिए साथ हिम दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो क्यों कि यहाँ पर आपके यूटूब चैनल और Google AdSense का ख्याल लगा जाता है चलिए दोस्तों मिलेंगे नेक्स डूक साथ अपना ख्याल लखिए जैहिन बंदे मात्रम झाल लखिए झाल कर बंदे ऊंडर ख्याल कर दोस्तों में साथजानी व्याल